फ्रेंड्स, लास्ट टर्न पर हमने पढ़ा था Maxwell distribution of the molecular velocities. आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे और वो है collision phenomenon या टक्कर परिघटना या टक्कर सिद्धांत। हम जानते हैं कि किसी भी गैस के अणु पात्र के अंदर लगातार गति करते रहते हैं और इस गति करने के दौरान वे आपस में भी टकराते हैं और गैस की पात्र की दीवारों से भी टकराते हैं। जब मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से टकराते हैं तो उनके पथ में परिवर्तन होता है और साथ ही उनकी गति में भी परिवर्तन होता है। तो हम कह सकते हैं कि अणुओं की गति किसी भी गैस के अंदर ज़िगज़ैग मोशन होती है, अर्थात दो टक्करों के बीच में तो अणु सीधी रेखा में गति करता है, लेकिन टक्कर के पश्चात उसके दिशा में परिवर्तन हो जाता है और वह परिवर्तन किसी भी दिशा में हो सकता है, जिसको हमने चित्र 3.16 में बताया है। इस पथ को हम ज़िगज़ैग मोशन कहते हैं, टेढ़ी मेढ़ी गति कह सकते हैं। कोलिजन डायमीटर से हमारा तात्पर्य यह है कि जब दो अणु टकराने के दौरान एक दूसरे के नज़दीक आते हैं तो वे इतने नज़दीक आ जाएं कि उनमें अब प्रतिकर्षण बल कार्य करने लग जाए, तो उस समय वे मॉलिक्यूल टकराहट की स्थिति में कहलाते हैं। हमने माना है कि गैस के अणु सॉलिड होते हैं और स्फीयर्स होते हैं। यदि एक अणु की त्रिज्या आर वन और दूसरे अणु की त्रिज्या are to हो, यदि दोनों अलग-अलग हैं और यदि दोनों समान हैं तो निश्चित रूप से दोनों की त्रिज्या आर वन are one ही होगी। जब वे दोनों एक दूसरे से टकराएंगे तो हम यह मानकर चलते हैं कि उनकी सीमाएं एक दूसरे से टकराती हैं, अर्थात उनके बीच में डिस्टेंस या उनके केंद्रों के बीच में distance R plus R is equal to two R हो जाती है। इस टू are को हम यदि सिग्मा से बताएं तो यह सिग्मा ही कोलिजन डायमीटर कहलाता है या संघटन व्यास कहलाता है। तो हम कोलिजन डायमीटर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? कोलिजन डायमीटर किसी भी गैस के दो अणुओं के टकराते समय उनके केंद्रों के बीच की दूरी कोलिजन डायमीटर कहलाती है। यह वह मिनिमम डिस्टेंस है जिससे ज़्यादा नज़दीक अणु नहीं आ सकते। इसके पश्चात अणु एक दूसरे से टकराने के पश्चात वापस अलग-अलग दिशाओं में चले जाते हैं। यदि दोनों अणु समान हैं तो कोलिजन डायमीटर का मान क्या होगा? दोनों अणुओं की त्रिज्याओं के योग के बराबर, यानी sigma will be equal to R one plus R two, और यदि आर वन और are to दोनों समान हैं तो sigma will be equal to two R. इसे ही हम कोलिजन डायमीटर कहते हैं, जिसे जनरली सिग्मा से दर्शाया जाता है।
नेक्स्ट है हमारे collision mean free path. Mean free path से यहाँ पर या मुक्त स्वतंत्र अवस्था, मुक्त स्वतंत्र पथ। मुक्त स्वतंत्र पथ क्या होता है? जब अणु टकराते हैं तो टकराने के पश्चात वह अपनी दिशा और गति दोनों ही बदल देता है। मीन फ्री पाथ से हमारा तात्पर्य है कि किसी भी एक अणु की दो टक्करों के मध्य में औसत दूरी जो वह कवर करता है या औसत दूरी तय करता है, उसे उस अणु का मीन फ्री पाथ कहते हैं। हमने यहाँ पर यह माना है कि एक अणु गति कर रहा है, बाकी सारे अणु स्थिर हैं या स्टेशनरी हैं। हालांकि प्रैक्टिकल कंडीशन नहीं है, लेकिन आइडियल कंडीशन में यह मानते हुए कि एक अणु गति कर रहा है और अपनी गति के दौरान वह दो टकराहटों के बीच में जितनी औसत दूरी तय करता है वह उस अणु का मीन फ्री पाथ या मुक्त माध्य मुक्त पथ कहलाता है। इंग्लिश में अपन इसको कैसे डिफाइन करेंगे? The average distance covered by a molecule between two consecutive, consecutive means लगातार, between two consecutive collisions is known as mean free path. इस मिनी मीन फ्री पाथ को यदि हम लैम्डा से बताएं तो lambda is equal to capital V upon under root two pi N sigma square. यहाँ पर we gas का आयतन या पात्र का आयतन है, एन कैपिटल एन उस गैस के कुल अणुओं की संख्या, पाई कांस्टेंट है, सिग्मा आप पढ़ ही चुके हो कि it is the collision diameter है। चूंकि V total volume, capital N number of molecules in volume V, so V upon N will be number of molecules, uh, uh, or you can say that N upon V will be equal to the number of molecules per unit volume, जहाँ पर इसको हमने स्मॉल एन से बताया है। तो लैम्डा हमारा क्या बन गया? Lambda is equal to now one upon under root two pi N upon V की जगह हमने क्या रख दिया? Small N and sigma square. वापस ध्यान दीजिए, यहाँ पर N small N is the number of molecules per unit volume है, जबकि कैपिटल एन क्या था? Number of molecules in given volume V. Sigma is the mean free path. यदि हम इसको पी यानी pressure exerted by the gas की टर्म में लिखना चाहें तो lambda will be equal to small K T upon under root two pi sigma square multiplied by P. यहाँ पर याद रखिए स्मॉल के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, टी एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, सिग्मा कोलिजन डायमीटर है and T is the pressure exerted by the gas.
नेक्स्ट है हमारा कोलिजन नंबर और कोलिजन फ्रीक्वेंसी। कोलिजन टक्कर संख्या या टक्कर आवृत्ति, इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे? The number of collisions performed by a single molecule in unit volume in unit time is called the collision frequency. Hindi में कैसे बताएंगे? किसी भी एक अणु के द्वारा इकाई समय में और इकाई आयतन में दूसरे अणुओं के साथ कुल टक्करों की संख्या कोलिजन नंबर या कोलिजन फ्रीक्वेंसी कहलाती है। इसको हम Z1 से लिखते हैं और Z1 is nothing but it is equal to C bar upon lambda, जहाँ पर C क्या है? C, C mean velocity है and lambda is the mean free path. C bar को हम पहले पढ़ चुके हैं। एवरेज वेलोसिटी को हम लिखते थे eight R T over pi M से रेज टू पावर हाफ, और लैम्डा, लैम्डा को हमने लिखा है under root two pi capital N sigma square upon V. जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो you will get Z one will be equal to four sigma square capital N divided by V in bracket pi R T over M raise to power half. ये जो कोलिजन नंबर है ये दो मॉलिक्यूल्स के लिए है, तो एक मॉलिक्यूल के निकालने के लिए इसको आप टू से डिवाइड कर दीजिए। जब आप इसको टू से डिवाइड करोगे तो you will get Z is equal to two sigma square N upon V whole square pi R T over M raise to power half. और इसको अपन सिंप्लीफाई करें तो Z will be equal to two sigma square small n square pi R T over M raise to power half. यहाँ पर अगेन ध्यान दीजिए, sigma is the collision diameter, small n is the number of molecules per unit volume, R is universal gas constant, T is the temperature and M is the molar mass of the gas. यदि दो अलग-अलग अणु आप लें जिनके मोलर मास क्रमशः M A plus M B हो, तो यहाँ पर कोलिजन फ्रिक्वेंसी या कोलिजन नंबर हमारा बन जाता है Z A B is equal to one upon four small n A small n B sigma A square plus sigma B square eight pi R T upon mu raise to power half. जहाँ पर म्यू क्या है? म्यू कहलाता है reduced mass. Reduced mass mu is equal to M A M B upon M A plus M B, जहाँ पर एम ए ए गैस का मोलर मास है और एम बी बी गैस का मोलर मास है। इस तरीके से हमने एक समान गैस के लिए या वह गैस जिसमें समान अणु हो उसके लिए, और यदि दो अलग अलग प्रकार के अणु हों उन दोनों के लिए हम कोलिजन फ्रिक्वेंसी या कोलिजन नंबर की गणना कर सकते हैं। कल मैं आपको बताऊंगा लिक्विफिकेशन ऑफ गैसेज या गैसों का द्रवीकरण क्या होता है। Thank you.